Welcome to all of you my dear friends. Friends, इसके पहले के सेशन में हमने डिस्कस किए थे टेन तक के क्वेश्चंस को। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इलेवन से ट्वेंटी तक के क्वेश्चंस को। तो सेशन पे बने रहना है। ये इनकम टैक्स पर बेस्ड है, जो कि एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस का ये पार्ट है, ठीक है। तो अगर आप प्रिंसिपल या vice principal के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए ही ये स्पेशल वीडियो है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको इंपॉर्टेंट मटेरियल्स प्लस हम जो पढ़ाते हैं आपको या जो क्लास लेते हैं उसका पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो देखिए, हमारा जो पहला क्वेश्चन है इसमें आ, कहता है कि when the income earned in an year is taxed in the same year it is called, ठीक है। यानी कि आपका इनकम जो भी आप कमाते हैं जिस साल में और उसी साल में आपको टैक्स पे करते हैं तो वो क्या कहलाता है, ठीक है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपके सामने हैं। एडवांस्ड असेसमेंट फर्स्ट, दूसरा है सुपर असेसमेंट, तीसरा है एक्सेलरेटेड असेसमेंट और डी में है नन ऑफ दीज. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आप सभी को कमेंट करना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। ओके, तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। आप लोग लास्ट में बताइए कि आपने टेन में कितने करेक्ट किए। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Surcharge is levied when the total income exceeds, ठीक है। तो टोटल इनकम कितना एक्सीड करेगा, कितने को पार करेगा जो कि सरचार्ज आपको लगेगा, ठीक है। तो पाँच करोड़, दस करोड़, एक करोड़ या फिर दो करोड़, ठीक है। तो यहाँ पे क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, इस चीज़ को आपको बताना है, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा एक करोड़ रुपया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है educational cess is charge at the rate of. तो एजुकेशनल सेस, सेस का मतलब होता है कि उपकर, ठीक है। तो शिक्षा पर जो उपकर होता है वो आ, कितना कितना लगाया जाता है, charges at the rate of, what is the rate. Okay, चलिए थोड़ा सा सेस को समझ लेते हैं, ठीक है। सेस क्या होता है, किसी खास काम के लिए अलग से लगाए गए टैक्स के रूप में लगाया जाता है, ठीक है। यानी कि ये एक तरह से उपकर होता है। तो एजुकेशनल सेस होता है, हेल्थ सेस होता है, रोड सेस होता है, ठीक है। और सेस और टैक्स में डिफरेंस क्या है, टैक्स अगर आपसे लिया जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि आपने जिस चीज़ का टैक्स पे किया है, ठीक है, जैसे आप आपने इनकम टैक्स पे किया है, ठीक है, तो इनकम टैक्स पे किया है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको गवर्नमेंट जो है वो जॉब के सेक्टर में ही उसे इन्वेस्ट करे, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक। तो उसे कहीं भी इन्वेस्ट कर सकती है, हो सकता है कोई बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर में वो सरकार जो है खर्च कर रही है। तो जैसे एजुकेशन सेस लिया जाता है तो सेस में क्या डिफरेंस है, टैक्स से अलग क्या है कि अगर आपने एजुकेशन एजुकेशनल सेस दिया तो उसे अगेन एजुकेशन पे ही खर्च किया जाएगा, ठीक है। अगर आपने हेल्थ सेस दिया तो उसे अगेन हेल्थ में ही खर्च किया जाएगा। अगर आपने रोड सेस दिया तो उसे रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर या रोड बनाने में ही उसे खर्च किया जाता है। तो सेस और टैक्स में यही डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि educational cess is charge at the rate of, ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा है As per income tax person includes, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, as per income tax person includes individual, H U F, local authority, all of the above. यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारा D number, H U F. आपको पता है कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली होता है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का हमने ऑलरेडी क्लास ले चुका है। तो उसमें हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में क्या बेनिफिट मिलता है कि आप अगर अपने दादा दादी या मम्मी पापा आप जो भी है उसमें सभी एक साथ मिलकर रहते हैं और उसका एक अलग पैन नंबर होता है जिसका कि बेनिफिट आप ले सकते हैं, टैक्स आपको कम पड़ेगा, आप अपने टैक्स को सेव कर सकते हैं, ठीक है। उसका बेनिफिट क्या मिलेगा कि अगर मान लीजिए आप लोग छः मेंबर हैं फैमिली में, तो आपका एक एच यू एफ क्रिएट हो गया और इसका बेनिफिट आप दिखा सकते, इसका बेनिफिट क्या मिलेगा कि आप टैक्स को सेव कर सकते हैं और पर्टिकुलर सभी मेंबर्स भी इसका बेनिफिट ले सकते हैं। अगर मान लीजिए कि दादाजी ने एच यू एफ का बेनिफिट लिया तो हो सकता है कि आ, उसके बेटे भी एच यू एफ का बेनिफिट ले सकते हैं, उसकी उनकी वाइफ भी एच यू एफ का बेनिफिट ले सकता है, इससे टैक्स सेव किया जा सकता है, ठीक है। तो यानी यहाँ पे क्या हो गया, इंडिविजुअल भी हो गया, इसमें लोकल अथॉरिटी भी पार्टिसिपेट करती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, D number, all of the above, ठीक है। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है C B D T stands for. तो सी बी डी टी का मतलब क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। Central bureau of direct tax, central board of direct tax, citizens board of direct tax, citizens bureau of direct tax. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, central board of direct taxes. Okay, आप लोग फुल फॉर्म भी याद रखिए, हो सकता है कि आपको इससे क्वेश्चंस पूछ दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट है सीबीडीटी इज कंट्रोल्ड बाय, तो सीबीडीटी किसके द्वारा कंट्रोल होता है आपको बताना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, central government, state government, both A B या फिर नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो ये हो जाएगा फर्स्ट नंबर सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, to be an ordinarily resident in India an individual must satisfy. तो इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा आपको बताना, आपके सामने चार ऑप्शंस हैं, यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए 17 का बी हो जाएगा, one basic condition and both additional condition. चलिए नेक्स्ट हमारा है a company has dash types of residential status, ठीक है। तो एक कंपनी के पास कितने टाइप्स के रेसिडेंशियल स्टेटस होते हैं ये आपको जानना चाहिए। तो 18 का आंसर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका फर्स्ट नंबर यानी कि 2, ठीक है। तो एक कंपनी के पास दो type of two types of residential status होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट हमारा है a citizen of India who goes abroad for the purpose of employment He must stay in India in the previous year for at least dash days to become a resident ठीक है? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा आप सभी को बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर 182 डेज़। चलिए अब हम लास्ट क्वेश्चन इसको डिस्कस करेंगे, क्योंकि 11 से 20 तक ही डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम नेक्स्ट सेशन में हम 21 से फिर 30 तक डिस्कस करेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। Who is S S C in case of H U F ठीक है, यहाँ पे नंबर, ये नंबर है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ पे इसको या, क्वेश्चन यहाँ से समझिए। Who is S S C in case of H U F तो इसमें एस एस सी कौन होता है in case of H U F यानी कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में। तो उसका कर्ता होता है, फिर कॉपरेंसेस होता है, डीम्ड करता होता है या फिर नन ऑफ दीज होता है, ठीक है। तो देखिए उस एच यू एफ का जो कर्ता होता है वही उसका एस एस सी होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो फर्स्ट नंबर, ओके। तो फ्रेंड्स आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर ये जो हमने आज टेन क्वेश्चंस लिए इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अगर आपको एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस का नोट्स चाहिए, हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight seven zero nine four eight one one seven six, ठीक है। इसका प्राइस आपको पड़ेगा सेवन हंड्रेड रुपीज़। अगर आप लेना चाहते हैं then you can contact me at any time from morning eight A M to night eleven P M, okay. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कीजिए और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।